नमस्कार ATOZDISHES Usha korjani में आप सबका स्वागत है। आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ गुजराती स्पेशल ऊंधियू और पूरी। मैंने आपके साथ कई तरह के ऊंधियू शेयर किए हैं, पर ये जो मैं करने जा रही हूँ ये भी बहुत ही टेस्टी लगता है खाने में, इतना मज़ेदार लगता है ना। और ऊंधियों के साथ खाई जाती है पूरी, वो भी गेहूं के आटे की एकदम मज़ेदार वाली फूली फूली। तो चलिए आज इस बेस्ट कॉम्बिनेशन को हम बनाते हैं। इतना ये बढ़िया लगता है ना। और ऊंधियो और पूरी खास करके जो गुजराती लोग होते हैं वो उत्तरायण पर खाते हैं, यानी कि मकर संक्रांति पर। तो आप भी इस बार बनाएं, बहुत ही मज़ेदार लगता है। चलिए बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम मुठिया बना लेंगे, मेथी से बनाए जाते हैं ये। उसके लिए आपको एक बड़ा सा बर्तन लेना है, इसमें एक कटोरी गेहूं का आटा, एक कटोरी बाजरे का आटा, एक कटोरी बेसन डालना है। यहाँ पर मैंने एक कटोरी फिर ले लिया है गेहूँ का मोटा आटा, इसे बाखरी का आटा भी कहते हैं, ये भी डाल देना है। सारी मैंने एक कटोरी से ही मेज़रमेंट की है। अच्छे से सभी को मिलाने के बाद इसके अंदर मैं डाल रही हूँ पीसी हुई चीनी, आधी चम्मच जितनी, काफ़ी बढ़िया स्वाद आता है इससे। और यहाँ पर आधी चम्मच जितनी अजवाइन ले ली है, इसे मसल कर हम डाल देंगे, काफ़ी बढ़िया फ्लेवर आता है। एक बड़ा चम्मच सफ़ेद तिल डाल दिए हैं, स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे और इसी के साथ चुटकी भर हींग मैंने डाल दी है और एक चम्मच अदरक लहसुन की पेस्ट और यहाँ पर एक चौथाई चम्मच बेकिंग सोडा। इसी के साथ दो कटी हुई हरी मिर्ची, आधी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, एक चौथाई चम्मच जीरा और यहाँ पर मैंने एक चौथाई कप धनिया के पत्ते डाल दिए हैं और इसी के साथ तीन चम्मच तेल डाल दिया है और एक कप मैंने इसके अंदर एकदम ताज़ी मेथी ले ली थी, इसे अच्छे से वॉश करके इसके पत्ते निकाल कर बारीक काट कर डाल दिया है। अब इन सभी चीज़ों को हम सभी आटों के अंदर अच्छे से सबसे पहले मिक्स करेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने इसे मिक्स कर लिया है। अब थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर आटा तैयार करेंगे। तो जो मुठिया के लिए आटा होता है ना, ना ही ज़्यादा सख्त होना चाहिए और ना ही ज़्यादा नरम होना चाहिए। मीडियम आटा आपको तैयार करना है। तो यहाँ पर मैंने टोटल एक कटोरी पानी लिया है, थोड़ा-थोड़ा करके डालेंगे और अच्छे से आटा तैयार कर लेंगे। मुठिया जो है उसे फ्राई करना होता है, तो तेल गरम करने मैंने रख दिया है। हमारा जो आटा है वो भी गूंद कर तैयार है, आप देख सकते हैं। एकदम ज़्यादा सख्त भी नहीं होना चाहिए और ना ही ज़्यादा नरम, बस इस तरह से हो। अब थोड़ा-थोड़ा पोर्शन लेकर इस तरह से इसके लंबे मुठिए बना लेंगे। साइज़ और शेप दोनों आपके ऊपर है, क्योंकि ये जो मुठिया है ना इसे फ्राई करके उसके बाद ऊंधियों के अंदर डालते हैं, तो आपके ऊपर है आप कौन सा भी साइज़ दे, कोई भी शेप दे। मुठिया फ्राई करने के लिए तेल जो है अच्छा गर्म होना चाहिए। एक बारी में जितने मुठिया डालते हैं उतने डाल दें। उसके बाद एकदम अच्छे से एकदम क्रिस्पी सुनहरे होने तक आपको इसे फ्राई कर लेना है।
तो ये ऐसे भी खाने में बहुत ही बढ़िया लगते हैं और ऊंधियों में डालने के बाद तो इसका स्वाद और बढ़ जाता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं जो मुठिया है तलकर तैयार है, अच्छा कलर आ गया है, बढ़िया से क्रिस्पी हो गए तो इसे हम निकाल लेंगे और हमारे जो बचे हुए मुठिया हैं वो भी हम तेल में डालकर उसे भी फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पर जो ये हम ऊंधियो बना रहे हैं ये सब्जियों से भरपूर बहुत ही हेल्दी और बहुत ही टेस्टी है। तो आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए घर पर, बच्चों से लेकर बड़ों तक को पसंद आए ये ऐसा ऊंधियो और पूरी बनाएंगे हम। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो हमारे बचे हुए मुठिए थे उसे भी मैंने फ्राई कर कर इस तरह से निकाल लिया है। तो सबसे पहले मैंने इसलिए इसे फ्राई किया क्योंकि ये ठंडे हो जाए, बाद में हम ऊंधियों के अंदर डालें ताकि ये जब हम पकाएं ऊंधियों को तो ये टूटे ना, इसलिए सबसे पहले इसे ही मैंने फ्राई कर लिया। इसे साइड में रख देंगे। और अब यहाँ पर मैंने ढेर सारी सब्जियाँ ले ली है। सब्जियाँ जो है आप क्वांटिटी अपने हिसाब से ले सकते हैं। सारी मैंने दाने वाली सब्जियाँ, पत्ता गोभी, गोभी, आलू, रतालू, इसी के साथ मैंने यहाँ पर बैंगन ले ली है, दो तरह के टमाटर, बहुत सारी सब्जियाँ ली है। क्वांटिटी आपके ऊपर है। अब हम गैस को ऑन करेंगे, प्रेशर कुकर रख देंगे और इसमें जो हमने मुठिया में जो तेल यूज़ किया था फ्राई करने के लिए वही इसके अंदर डालेंगे। आधी चम्मच राई, आधी चम्मच जीरा डालेंगे, एक चौथाई चम्मच हींग डाल दी है, आधी चम्मच अजवाइन, सात से आठ कड़ी पत्ते, तीन कटी हुई हरी मिर्ची, एक बड़ा चम्मच तिल डाल दिया है, एक बड़ा चम्मच मूंगफली के दाने डाल दिए, एक दालचीनी का टुकड़ा, एक सूखी लाल मिर्च, तीन से चार काली मिर्च, दो से तीन लौंग और एक तेज पत्ता। सारे खड़े मसाले भी डाल देंगे। अब इन सबको हम अच्छे से एक से आधी मिनट तक धीमी आंच पर भूनेंगे, तेज़ आंच नहीं रखिएगा। भूनने के बाद आंच को बढ़ा ले, एक चम्मच अदरक लहसुन की पेस्ट डालें और इसे भी अच्छे से इसके अंदर भूनें। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने इसे अच्छे से भून लिया है। अब इसके अंदर हम डालेंगे एक कटोरी लहसुन कटी हुई और इसे भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद यहाँ पर मैंने डाल दिए हैं चार से पाँच कटे हुए टमाटर। अच्छे से एक बार इसे मिक्स कर लेना है और अब हम डालेंगे सब्जियों के अनुसार नमक डाल देंगे, आप अपने स्वाद के अनुसार डाल सकते हैं। एक चम्मच भरकर मैंने इसके अंदर डाल दिया है धनिया पाउडर, आधी चम्मच हल्दी पाउडर, एक बड़ा चम्मच लाल मिर्च पाउडर। मसाले और नमक आप अपने स्वाद के अनुसार डाल सकते हैं। अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे और इसे दो से तीन मिनट तक पकाएंगे ताकि मसाले अच्छे से पक जाएं। और ये जो ऊंधियो है ना एकदम मसालेदार ही अच्छा लगता है, इसलिए मैंने थोड़े से मसाले ज़्यादा डाले हैं। और अब हम आंच को बिल्कुल धीमी कर लेंगे और धीमी आंच पर अब इसके अंदर सारी सब्जियां डालेंगे, रतालू, शिमला मिर्च, आलू, इसी के साथ मैंने यहाँ पर डाल दी है गाजर, जिमीकंद, गोभी, पत्ता गोभी।
और अब ढक देंगे। कुकर का पूरा ढक्कन नहीं, बस ऊपर रख देना ढक्कन को दो से तीन मिनट तक। दो से तीन मिनट के बाद इसे हम अच्छे से एक बार मिक्स कर लेंगे। ढेर सारी सब्जियों से मिलाकर ये ऊंधियो बनता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, सारी सब्जियों को मैंने अच्छे से इसके अंदर मिक्स कर लिया है। और यहाँ पर मैंने कच्चा केला भी डाला है, आप देख सकते हैं। और अच्छे से मिक्स करने के बाद अब इसके अंदर हम डालेंगे दो तरह के बैंगन। मैंने बैंगन पहले से ही काट कर पानी में रख दिए थे क्योंकि वो जल्दी काले पड़ जाते हैं। अब बैंगन दो तरह के डालने के बाद इसे फिर से ढक्कन को ऊपर रख देना है दो से तीन मिनट तक। फिर ढक्कन को हटा लेना है और अच्छे से इसे मिक्स करना है। तो यहाँ पर आपको ढक्कन पूरा नहीं देना है। आप देख सकते हैं सब्जियों में से जो पानी है वो भी निकलना शुरू हो गया है। अब अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे। बस आपको दो बार रखना ही था ढक्कन, पूरा नहीं देना था। और अब हम पूरा ढक्कन दे देंगे और इसे हम चार से पाँच सीटी आने तक पका लेंगे। जैसे ही सीटी आ जाए तो आपको प्रेशर इस तरह से निकालना है। एकदम कुकर को ठंडा ना होने दे, प्रेशर निकाल ले और बस ढक्कन को हटा ले और अच्छे से इसे मिक्स कर ले। मिक्स करने के बाद ये कुकर को हम दूसरी साइड रख देंगे और इसी गैस पर हमने रख दिया एक और प्रेशर कुकर और इसमें मैं डाल रही हूँ एक ग्लास जितना पानी, एक छोटा ग्लास और यहाँ पर मैंने सारी दानेदार वाली सब्ज़ियाँ ली है, मटर, वालोर और इसी के साथ सुरती, पापड़ी और ये सारी दानेदार सब्ज़ियाँ ले ली है। स्वाद अनुसार नमक डाल दिया, आधी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर और इन सबको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद कुकर का ढक्कन दे देंगे और इसे भी हम चार से पाँच सीटी आने तक पका लेंगे। तो यहाँ पर जब तक ये पक रहा है, हम एक गैस को ऑन करेंगे और एक बड़ा सा बर्तन रख देंगे। अब हम ऊंधियों को एक तड़का लगाने वाले हैं और इसके अंदर हम डालेंगे तेल। तो तकरीबन मैंने इसके अंदर तीन से चार चम्मच जितना तेल डाला है, जैसे वो गर्म हो रहा है, हमारे जो मुठिया आप देख सकते हैं अच्छे से ठंडे हो गए हैं। तो इसमें से क्या करेंगे हम, पाँच से छः मुठियों को इस तरह से हम तोड़ लेंगे। पूरे नहीं करने, बस पाँच से छः मुट्ठियों को इस तरह से कर ले और बाकी के ऐसे ही रखे। और यहाँ पर आप देख सकते हैं जो हमने दानेदार वाली जो भी सब्ज़ियाँ थी वो भी अच्छे से पककर तैयार है। यहाँ पर हमारा जो तेल है वो भी गर्म हो गया है, तो इसके अंदर हम डालेंगे सबसे पहले एक बड़ा चम्मच गरम मसाला और एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। दोनों को अच्छे से मिलाने के बाद सारी दानेदार वाली पकी हुई सब्ज़ियाँ डाल देंगे और इसे अच्छे से सबसे पहले मिक्स करेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर से कितना बढ़िया कलर आ गया है। अब हमारी जो वो वाली कुकर में सब्ज़ियाँ पकी हुई थी वो डाल देंगे और अब सभी को हम अच्छे से एक बार मिक्स करेंगे। तो यहाँ पर मिक्स करने के बाद अब इसके अंदर मैं डाल रही हूँ ये दो तरह के मुठिया, यानी कि एक तोड़े हुए और एक पूरे, दोनों ही हमें साथ में डाल देने हैं और एक चम्मच गुड़ डाल देना है ताकि सारे मसाले बैलेंस हो जाए, गुड़ से ये मीठा नहीं होगा। तो यहाँ पर थोड़ा सा गुड़ ज़रूर ऐड कीजिएगा और अच्छे से अब सबको हमें मिक्स करना है।
तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, मिक्स कर लिया और काफ़ी बढ़िया खुशबू आ रही है, इतना मज़ेदार लग रहा है ना। थोड़े से धनिया के पत्ते डाल देंगे और इसे फिर से एक बार मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, मैंने इसे मिक्स कर लिया है और इसे ढककर हम तकरीबन चार से पाँच मिनट तक मध्यम आंच पर पकाएँगे। तो यहाँ पर चार से पाँच मिनट हो गए हैं और हमारा जो बढ़िया सा Gujarati Special Undhiyu है बनकर तैयार है, सब्जियों से भरपूर। अब इसे साइड में रख देंगे और अब हम बनाएँगे गेहूँ के आटे की एकदम बढ़िया सी फुली फुली हुई पूरियाँ। उसके लिए आपको गेहूँ का आटा ले लेना है। मैंने यहाँ पर एक कप लिया है। इसी के साथ इसमें हम डालेंगे स्वाद अनुसार नमक और इसी के साथ इसमें मैं डाल रही हूँ एक चम्मच तेल और इन सबको हम अच्छे से एक बार मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पर इस तरह से मिक्स करने के बाद मैंने यहाँ पर ले लिया है पानी। तो यहाँ पर मैंने आधा कप जितना पानी लिया है, थोड़ा थोड़ा करके डालना है और आटे को तैयार करना है। तो जो पूरियों के लिए आटा है ना, एकदम ज़्यादा सख्त भी नहीं होना चाहिए और एकदम ज़्यादा नरम भी नहीं, मीडियम से थोड़ा सा सख्त आटा लगाइएगा। तो इसलिए मैंने आधा कप ही लिया है। थोड़ा थोड़ा करके पानी डालेंगे और आटे को तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पर जो ये पूरियों के साथ है ना, ऊंधियो इतना बढ़िया लगता है ना, यहाँ तो आप ऊंधियो ऐसे ही खाएं या फिर पूरी के साथ खाएं, बहुत ही टेस्टी लगेगा। आटा गूंद कर तैयार है। एक चम्मच मैंने घी ले लिया है, इस तरह से लगा लेंगे और आटे को अच्छे से चिकना कर लेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने आटे को अच्छे से चिकना कर लिया है और इसमें आप देख सकते हैं मैंने आधा कप पानी लिया था, उसमें से भी दो चम्मच जितना बच गया है। तो इसे साइड में रख देंगे और ये आटे को ढककर हम 10 से 15 मिनट तक रख देंगे। 10 से 15 मिनट के बाद हम आटे को एक बार फिर से मसल लेंगे। तो यहाँ पर थोड़ा सा रेस्ट ज़रूर दीजिएगा, आपकी पूरियाँ जो है एकदम और बढ़िया बनेंगी। तो आटे को हल्का सा चिकना करने के बाद इसमें से हम लोई निकालेंगे। जिस हिसाब से आपको पूरी की साइज़ चाहिए, बड़ी चाहिए छोटी चाहिए, उस हिसाब से आप लोई निकाल लें। दोनों हाथ के बीच में इसे इस तरह से मसल लें। तो यहाँ पर हमारी लोई तैयार है और इसी तरह से मैंने सारी तैयार कर ली है, आप देख सकते हैं। और पूरियों को तलने के लिए जो तेल है वो भी मैंने गरम करने रख दिया है। जो तेल है ना वो अच्छा गरम होना चाहिए। हल्का सा एक आटा भी डालकर देखें, अच्छे से ये सिक रहा है, यानी हमारा जो तेल है एकदम अच्छे से परफेक्ट है गरम। तो यहाँ पर अब मैंने लोई ले ली है और इसे चकले पर रखकर हम अच्छे से इसे बेल लेंगे। लोई पर मैंने हल्का सा तेल लगा लिया है, बस इसे अभी हमें बेलना है। बेलन पर भी थोड़ा सा लगा लें और इसे इस तरह से बेल लें। तो जो पूरी है ना एकदम पतली भी नहीं अच्छी लगती है और एकदम मोटी भी नहीं, मीडियम होनी चाहिए, ना ही ज़्यादा मोटी ना ही ज़्यादा पतली। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं पूरी बेल कर मैंने तैयार कर ली और मैं आपको दिखा देती हूँ।
आप देख सकते हैं ना ही ज़्यादा पतली है कहीं से, ना ही ज़्यादा मोटी है, बस इस तरह से होनी चाहिए। तेल अच्छा गर्म होना चाहिए। पूरी को डालना है और करछी की मदद से देख सकते हैं ऊपर ऊपर करके तेल डालते जाना है। और आप देख सकते हैं कितनी बढ़िया जो है हमारी पूरी फूल रही है। बस जो पूरी है उसे बेलते वक्त आपको ध्यान रखना है कि एकदम पतला भी ना बेले कहीं से और कहीं से, और एकदम मोटा भी ना, बस मीडियम साइज़ की पूरी होनी चाहिए। और आप देख सकते हैं कितनी बढ़िया हमारी फूली फूली पूरी तैयार है। इसी तरह से हमारी जो सारी पूरियाँ हैं वो आप देख सकते हैं कितनी बढ़िया फूली हैं। देखिए कितनी बढ़िया लग रही है। तो आप भी ये ज़रूर ट्राई कीजिए। तो इस तरह से मैंने सारी पूरियाँ तलकर तैयार कर ली है और मैंने प्लेट में ऊंधियों को निकाल लिया है। अब ये पूरी इस तरह से रख देंगे। तो इस मकर संक्रांति या कोई भी स्पेशल लोकेशन पर आप ये बनाएं। और अगर आपके पास कोई सब्ज़ी कम है या नहीं है तो भी आप ये बना सकते हैं। ज़रूरी नहीं कि सारी सब्ज़ी आप डालें, कोई एक आध नहीं है तो कोई बात नहीं, आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए। घर में सभी को पसंद आएगा। और मुझे कमेंट सेक्शन बताइए कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी है। अच्छी लगी है वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you for watching.